नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। काश एक दिन ऐसा भी आए, हम तेरी बाहों में समा जाए, सिर्फ हम हो और तुम हो और वक्त ही ठहर जाए। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारे गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जिंदगी बहुत हसीन है, कभी हंसाती है तो कभी रुलाती है, लेकिन जो जिंदगी की भीड़ में खुश रहता है, जिंदगी उसी के आगे सर झुकाती है। जो अपने में कुछ पाना चाहते हैं वो समुंदर में भी पत्थरों के पुल बना लेते हैं। अगर आप भी कुछ जिंदगी में पाना चाहते हो, कोई सक्सेस चाहते हो, तो हिम्मत मत हारना। आप वो सब कर सकते हो जो आप सोच सकते हो। हमने तो सच्चे किस्से शराब खाने में सुने, वो भी हाथों में जाम लेकर, और हमने तो झूठे किस्से अदालत में भी सुने हैं, वो भी गीता और कुरान लेकर। जिंदगी बहुत खूबसूरत है, जिंदगी से प्यार करो। अगर हो रात तो सुबह का इंतजार करो। वो पल भी आएगा जिसका तुझे इंतजार है, बस उस खुदा पर भरोसा और वक्त पर एतबार करो। आपको भी वक्त पर एतबार करना चाहिए कि एक दिन हमारा वक्त जरूर आएगा। अगर ऐसी सोच होगी तो जरूर आएगा। जिंदगी में जीत और हार है किसके लिए? एक दूसरे में इतनी तकरार है किसके लिए? जो आया है इस दुनिया में एक दिन वो जाएगा। ऐ इंसान, तो तुझे इतना गुमान है किसके लिए?
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है जो शुभ रंग बन रहा है वो आज सफ़ेद यानी कि वाइट कलर रहेगा और भाग्यशाली अंक लकी नंबर वो रहने वाला है आज नंबर आठ। तो आज सितारे कहते हैं कि रिश्तों से जुड़ी बातों को सही या फिर गलत के दायरे में बनाए रखना आपके लिए आज मुश्किल हो सकता है। दो बातों में से किसी एक का चुनाव करना आपको काफ़ी तकलीफ दे सकता है। परिवार से जुड़े मामलों में खुद को सही साबित करने की जिद ना रखिएगा। काम की जगह पर भी आपको व्यक्तिगत जो है व्यक्तिगत रिलेशनशिप्स और काम से जुड़ी बातों को अलग-अलग रखना सीखना होगा। यानी कि आज के दिन यूँ कहा जाए तो आपको बैलेंस बनाकर रखना होगा और किसी भी प्रकार की जिद नहीं करनी है। बड़ा काम बनने की बड़ी खुशी आपको मिल सकती है। आप में से कुछ लोगों को काफ़ी बड़े स्केल पर आपको फ़ायदा हो सकता है। किसी के भले के लिए प्रयासरत हैं तो इस कार्य में सफलता मिल सकती है। भला करना भगवान की प्रसन्नता हासिल करना है। साथ ही में सितारे कहते हैं कि अपने सभी कामों को खुद निपटाने की कोशिश कीजिए। किसी से सहायता की अपेक्षा ना ही रखें तो ही बेटर है। अपनी क्षमताओं पर भरोसा रखें, आप किसी से कम नहीं हैं, वो सब आप कर सकते हैं जो बाकी कर सकते हैं। कोई वसीयत आदि से संबंधित कार्य भी आपका आज जो है संपन्न हो सकता है। कभी-कभी तनाव हावी होने की वजह से काम में मन नहीं लग पाएगा आपका।
लेकिन जब आप जो हैं अगर उस पर ठंडे दिमाग से विचार विमर्श करेंगे तो आप महसूस करेंगे कि परेशानी इतनी बड़ी नहीं है जितना कि आपने तनाव ले लिया है, टेंशन ले ली है। बच्चों की गतिविधियों पर नज़र रखना होगा। आज बच्चे हाथ से निकल सकते हैं, उनके जो मोबाइल्स वगैरह हैं उन पर ज़रा गौर फरमाइए, बच्चों को बिगड़ने से रोकिएगा। आज काम से ज़्यादा मौज मस्ती में आपका मन लगा रहेगा। आपके कर्म और व्यवहार का असर आपके आसपास के छोटे बच्चों पर हो सकता है, इसीलिए उनके सामने योग्य उदाहरण स्थापित करने की कोशिश करें। आज दोस्तों से मेलजोल भी बहुत ही बढ़िया बना रहेगा। फैमिली से ज़्यादा आप फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा बिजी रह सकते हैं। दोस्तों के साथ पिकनिक या रोड ट्रिप मन को तरोताज़ा बनाने के लिए सहायक सिद्ध हो सकती है। तो आज आपको जो है काफ़ी हद तक आउटिंग ज़रूर करनी चाहिए, आपको बहुत ही फ़ायदा मिल सकता है। कई लोगों को जो है आज थोड़ी बहुत मानसिक परेशानी हो सकती है। आप अपने विचार शैली और दिनचर्या में जो बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं वो आपके लिए बहुत ही उत्तम है, बढ़िया है। विशिष्ट लोगों से लाभदायक कॉन्टैक्ट्स बनेंगे। बहुत ही लॉन्ग टाइम से जो चिंता चल रही थी आपकी, उसका जो हल है वो बस निकलने वाला है, ऐसी उम्मीद है, बल्कि निकल ही आएगा। कोई व्यक्ति जलन की भावना से समाज और रिश्तेदारों में आपकी आलोचना कर सकता है, आपकी बदनामी करने की पूरी कोशिश करेगा। इसलिए जो है किसी पर भी ज़्यादा भरोसा मत कीजिएगा, वरना आपके लिए नुकसान हो सकता है। किसी बनते हुए काम के अचानक रुकने से मन आहत भी रहेगा, लेकिन कोई बात नहीं, अगर वो रुका है तो भले के लिए रुका है। लेकिन याद रखिएगा, अगर आपके दरवाज़ा ये बंद हुआ है तो यकीन मानिए दूसरा दरवाज़ा ज़रूर खुला होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो आज साझेदारी से रिलेटेड बिजनेस में पारदर्शिता बनाए रखिएगा, एक दूसरे में भरोसा ज़रूर होना चाहिए। ज़रा सी गलतफहमी संबंधों में दरार पैदा कर सकती है, जिससे जो है आपके बिजनेस में जो है काफ़ी हद तक जो है नुकसान हो सकता है। इसलिए दोनों जो है आप पार्टनर्स एक दूसरे पर जो है यकीन रखिए। व्यवसाय में आज अधिक पैसा मत लगाइएगा आई, क्योंकि जो नुकसान होने की संभावना है वो आप में से कुछ लोगों को ज़्यादा ही झेलनी पड़ सकती है। साथ में आज बिजनेस में अपनी क्षमताओं के अनुसार ही रिस्क लेना होगा। जॉब कर रहे लोग आज जो काफ़ी हद तक बिजी रहने वाले हैं। अगर मशीनरी या उससे रिलेटेड कोई आप चीज़ें खरीदना चाहते हैं, आप अपने उद्योग को बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको जो है फ़ौरन उस पर अमल करना चाहिए। ग्रह स्थितियां जो हैं आपके दायरे में ही रहेंगी। भाग्य काफ़ी मजबूत दिख रहा है। पिता या पिता से रिलेटेड कोई व्यक्ति है, पिता की उम्र जैसा, तो उससे जो है मदद मिल सकती है आपको, जो आगे चलकर बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकती है आपके लिए।
लॉ से जुड़े जो लोग हैं अपने काम को बखूबी निभा पाएंगे और लॉ के जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी काफ़ी हद तक जो है फ़ायदा देखने को मिल सकता है। ऐसे जो सितारे हैं आपके बन रहे हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज की लव लाइफ कहती है कि पार्टनर का आपके प्रति जो प्रेम है वो काफ़ी हद तक बढ़ सकता है। दिन काफ़ी यादगार और रोमांटिक बन सकता है। हो सके तो अपने पार्टनर के साथ आप डिनर पर ज़रूर जाइएगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी बहुत चिंता आप में से कुछ लोगों को रहेगी, लेकिन पारिवारिक कार्य में आपका सहयोग घर की व्यवस्था को उचित बनाकर रखेगा। घर के छोटे मोटे काम करते हुए नजर आएंगे, कोई भी तकलीफ नहीं होगी, सब कुछ नॉर्मली चलता रहेगा। पारिवारिक जीवन व्यवस्थित रहेगा। संतान से किसी प्रकार में रुकावट आने की वजह से घर में उदासी छा सकती है। आपको अपने बच्चों का मनोबल को बढ़ाना चाहिए, उनको मायूस नहीं करने देना है। इसी के साथ ही आज पार्टनर के साथ कई लोगों की अनबन हो सकती है, यकीन मानिए तो एक प्रतिशत लोगों की अनबन हो सकती है, निन्यानवे प्रतिशत सब कुछ ठीक रहेगा। तो आपको जो है सब कुछ जो है संभाल कर रखना होगा, संभल कर रखना होगा। एक दूसरे को समझने की कोशिश कीजिए और कोई भी फैसला एक दूसरे पर मत थोपिएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज के स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ के बारे में। तो आज आपकी हेल्थ कहती है कि मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में आपको जागरूक होना पड़ेगा। रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर और पैरों में सूजन जैसी कई लोगों को समस्याएं हो सकती हैं। दवाई लेने में आलस मत कीजिएगा और कई लोगों को आज थकावट भी हो सकती है काम की वजह से। साथ में आज जो है स्वास्थ्य बाकी लोगों का तो ठीक ठाक रहेगा, बिजी काफ़ी रह सकते हैं, जिससे जो है आपको आराम फरमाने में दिक्कतें आ सकती हैं। तनाव के कारण कमर में भी कुछ तकलीफ़ें वगैरह हो सकती हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। साथ ही साथ में आज अगर आप गुप्त रूप से जो है पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, उससे बहुत ही ज़्यादा आपको तरक्की हासिल हो सकती है। मेडिटेशन आपको जो है सुबह के वक्त अर्ली मॉर्निंग में करना चाहिए। इससे जो है सुकून तो बढ़ता ही, साथ में आध्यात्मिक उन्नति भी होती है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप जो है अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। फैसले लेने में आपको इससे दिक्कतें नहीं आएंगी, आप में एक अलग ही ऊर्जा विद्यमान रहेगी। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।